नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे भाई यूएई से रिलेटेड। दुबई में अगर आप जॉब कर रहे हैं पहले से, जी हाँ, या फिर जॉब पे आना चाहते हैं, तो आपके साथ दुबई लेबर लॉ की मैं बात करूंगा। 1980 एक्ट के तहत आपके साथ में क्या अगर होता है, मान लीजिए किसी कंपनी में आप जॉब करने कर रहे हैं वर्तमान में, कोविड नाइन्टीन की वजह से सैलरी तो बढ़ने की बात थी लेकिन डाउन हो गई, आपने कंपनी में इस्तीफा दे दिया कि भाई मुझे इसमें जॉब नहीं करना, आपके कंपनी का मालिक या आपका नियुक्ता वो आपका वीज़ा रद्द कर देता है, यानी वीज़ा आपका कैंसिल कर देता है, वर्क परमिट वीज़ा, जी हाँ। और उसके बाद वो बोलता है कि आपको एक महीने का आपको नोटिस दिया जाता है, इस नोटिस के दौरान आपको यहाँ पे काम करना होगा, ठीक है, कहाँ पे, जहाँ पे आप पहले से काम कर रहे हैं, वीज़ा रद्द होने के बाद की मैं बात कर रहा हूँ। तो उस दौरान आपके मन में ये अगर आपको लगता है कि अगर आप वहाँ पे एक महीना काम करोगे, आपका वीज़ा वर्क परमिट रद्द हो चुका है, तो उस दौरान आप क्या दूसरी जगह फिर काम कर पाओगे, क्योंकि वीज़ा तो एक्सपायर हो गया, आप तो इलीगल, एक तरह से इलीगल हो जाओगे, तो उस दौरान क्या आप दूसरी जगह काम कर पाओगे, इससे रिलेटेड बात करूंगा, क्योंकि ये घटना बहुत सारे लोगों के साथ घटती है कि आपने जिस कंपनी में आप आए उसी का आप सैलरी कम थी या कुछ भी रीज़न से आपने इस्तीफा दे दिया, तो कंपनी वाले ये तो नहीं बोलेंगे आपको कि भाई ये पासपोर्ट पकड़, इसमें वीज़ा लगा हुआ है, दूसरी जगह जाके जॉब कर ले। वो तो पहले आपका वीज़ा कैंसिल करेंगे और वीज़ा कैंसिल करके फिर आपको ये लगता है कि आपको ये बोला जाता है, आपको नोटिस दिया जाता है कि आपको एक महीने यहाँ पे काम करना पड़ेगा। उस दौरान आपको थर्टी या फोर्टी डेज़ का टाइम होता है कि आप दूसरी जगह अपना वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो उस दौरान आप अगर इलीगल हो गए या फिर आप क्या इलीगल हो सकते हैं, इससे रिलेटेड हम बात करेंगे। ये वीडियो बहुत आपके लिए ज़रूरी है जो यूएई में जॉब करना चाहते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करने के साथ चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करके रखें ताकि आपको गल्फ कंट्री से रिलेटेड, यूएई से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे एक आपको ध्यान रखने की बात यह है कि अगर आपका वीज़ा कंपनी कैंसिल करती है तो उससे पहले आपको एक महीने का नोटिस मिलता है, तो उस नोटिस के दौरान आपको कंपनी में काम करना होता है। ये नहीं कि आपने बोल दिया और काम छोड़ दिया। ये अमीरात मंत्रालय और बता दूं मोहरे में ये बात रजिस्टर्ड जो आपका अग्रीमेंट होता है उसमें ये बात मेंशन की जाती है, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। बता दूं ये अग्रीमेंट में ये बात पहले से मेंशन होती है कि अग्रीमेंट दो तरह के होते हैं, एक शॉर्ट टर्म अग्रीमेंट होता है, एक लॉन्ग टर्म अग्रीमेंट होता है। इसका मतलब ये होता है कि कंपनी आपको जब चाहे आप कंपनी आपको छोड़ सकती है या कंपनी आपको निकाल सकती है, शॉर्ट टाइम के लिए एग्रीमेंट हो गया। एक आपका जैसे आप इंडिया से आ रहे हैं वर्क परमिट वीज़ा में, तो आपका दो साल का वर्क परमिट, आपका दो साल का वर्क अग्रीमेंट होता है, जी हाँ, तो उसके हिसाब से आपको फॉलो करना होता है। फिर आपको जो वर्क परमिट के जो आपका वर्क अग्रीमेंट है उसके हिसाब से बता दूं आपको वर्क जो नोटिस है वो वन मंथ से कम नहीं हो सकता, तीन महीने से ज़्यादा नहीं हो सकता। कई बार आपने देखा होगा कंपनी में आज अपन इस्तीफे की मांग करते हैं तो कंपनी तीन महीने बाद अपने को मतलब देती है कि भाई ठीक है आप इस्तीफा दे सकते हैं या एक महीने के बाद आपको इस्तीफा दे सकते हैं, ऐसा कुछ वो अग्रीमेंट के हिसाब से तय होता है। यहाँ पे सेकेंड बात अगर गौर करें तो देखने की बात यह है, बता दूँ कि मान लीजिए आपने मोहरे में आपका जो अग्रीमेंट सबमिट होता है उसमें दोनों तरफ दोनों बंदों के साइन होते हैं, आपके और आपकी नियुक्ता के, आपकी कंपनी के। कैंसिलेशन फॉर्म जो जो कैंसिलेशन वर्क परमिट होता है उस पर रद्द के हस्ताक्षर होते हैं। अगर रद्द के हस्ताक्षर होने के बाद आपका वर्क परमिट वीज़ा रद्द हो गया, रद्द होने के बाद आपका और आपकी कंपनी का रिश्ता खत्म हो जाता है, यानी आप वहाँ जॉब नहीं कर सकते, वो आपको जॉब नहीं रख सकता। इस दौरान अगर साइन हो गए मोहरे में, उसके बाद आपका मालिक आपको बोलता है, कंपनी आपको बोलती है कि आपको एक महीने यहाँ पे शॉर्ट नोटिस पे जॉब करना होगा। जी हाँ, कहाँ पे? वीज़ा जहाँ पे आपका कैंसिल हुआ उसी की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये बिल्कुल गलत है। ऐसे में आप उनको बोल सकते हैं, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये कब लागू होता है? जब आप कंपनी को बोलते हैं कि मैं इस्तीफा देना चाहता हूं, तब उनकी तरफ से नोटिस आता है, तब आप एक महीना वहां पे काम करना आपको जरूरी होता है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना चाहिए। इसमें आपको ध्यान रखने की बात यह कि कई बार कंपनी आपका शोषण करने की सोचती है। शोषण कैसे, मैं बता दूं कि आपका वीज़ा कैंसिल कर दिया, उसके बाद आपको नोटिस भेजती है कि आपको यहाँ पे एक महीना काम करना। उसका टारगेट ये होता है कि इसको फिर यूएई में जॉब ही ना मिले। उस दौरान उनको वो अगर आपके साथ ऐसा करें तो बिल्कुल गलत कर रहे हैं, क्योंकि मोहरे के विदेश मंत्रालय के अनुसार अगर वीज़ा cancel, वर्क परमिट वीज़ा पे कैंसिलेशन के दोनों के सिग्नेचर हो गए और वीज़ा आपकी कंपनी ने कैंसिल ही करवा दिया, तो फिर ये उनको कोई अधिकार नहीं बनता कि वो आपको वहाँ पे एक महीने के शॉर्ट नोटिस पे जॉब करने के लिए बोले। अगर कोई ऐसा बोलता है तो मैं बता दूं, वो कंपनी सिर्फ आपका दुरुपयोग करना चाहती है, आपके लेबर लॉ का अधिकारों का दुरुपयोग करना चाहती है। उसके अनुसार मैं बता दूं, कंपनी अगर ऐसा करते हुए या कंपनी का मालिक ऐसा करते हुए पाया जाता है, ये सिद्ध हो जाता है, तो उसको कारावास मिल सकता है, पचास हज़ार दुबई दराम का जुर्माना मिल सकता है। जी हाँ साथियों, किसको? आपकी जहाँ पे आपकी कंपनी ने वीज़ा कैंसिल करके आपको जॉब पे एक महीना रखने की बात बोल रही है। इसका सीधा सा मतलब ये होता है कि कंपनी ने विदेशों से वर्करों को बुलाया, उनका स्वार्थ सद गया तो आपका वीज़ा कैंसिल कर रही है और आपको यूएई में जॉब नहीं करना देना चाहती और वो आपको वापस इंडिया भेजना चाहती है। तो इसका मतलब उसने आपका दुरुपयोग किया है, आपकी श्रम शक्ति का दुरुपयोग किया है, आपको उसने गलत रास्ता दिखाना, इस तरह से एक माहौल सा उसमें क्रिएट होता है। इस वजह से उनको पचास हज़ार दुबई दराम का जुर्माना मिल सकता है या फिर कारावास, दोनों ऑप्शन मिल सकते हैं। तो आप मेरी बात को साथियों समझ गए होंगे। अगर आप यूएई में जॉब कर रहे हैं तो ये इंपॉर्टेंट भाग है। अगर आप इंडिया से भी यूएई में जॉब करना चाहते हैं तो भी आपकी ये सोचने लायक बात है। इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि अगर इस प्रोसेस में कंपनी आपका वीज़ा कैंसिल करके आपको नोटिस भिजवाती है कि आपको एक महीना, ये रूल है कि वीज़ा आपको एक महीने काम करना पड़ेगा, तो इस स्थिति में आपके पास ये ऑप्शन है, उनकी शिकायत आप मोहरे में मानव संसाधन मंत्रालय में कर सकते हैं। उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करके उनको पचास हज़ार दुबई दराम जुर्माना प्लस कारावास आपके कंपनी के मालिक को या फिर कंपनी के नियुक्ता को हो सकता है। आप समझ गए होंगे मेरी बात को। आगे भी हम इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो दुबई लेबर लॉ से रिलेटेड बनाते रहेंगे। वीडियो चैनल अच्छा लगे तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो करके रखें ताकि आपको रोज़ दुबई से रिलेटेड आपको अच्छे अच्छे वीडियो जानकारी मिलती रहे। मिलते हैं किसी अच्छे वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ। जय हिंद, जय।